Hello, welcome, welcome back to Sur O Saaz again. Hope you are doing well. आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है कि स्टैंडिंग नोट्स जब हम करते हैं प्रैक्टिस, होल्डिंग नोट्स जिसे हम बोलते हैं या लॉन्ग स्टे, उस टाइम पे क्या-क्या एक दो चीज़ें होते हैं जो हमें फॉलो करना चाहिए जिससे हमें उसका प्रॉपर बेनिफिट मिले। तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो पे आज। एक तो है फर्स्ट क्या है आपको फॉलो करना है, एक जब हम करेंगे सपोज सा रे गा मा, ये तो स्ट्रेट स्ट्रेट हो गए। अब आपको करना कैसे है, सा करके स्ट्रेट आप जाइए, सा करके डाउन पे आइए। और ये दोनों ही जब आप सा करके जा रहे हैं स्ट्रेट, तब भी आप जितना लंबा आप इसको स्ट्रेच कर सकते कीजिए। फिर डाउन पे भी जब आ रहे हैं उस टाइम पे भी जितना लंबा आप खींच सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, आप उसको कीजिए। उसका जो प्रॉपर जो बेनिफिट है वो आपको मिलेगी। आपका ब्रीदिंग जो पावर है वो इम्प्रूव होगा एंड आपके जो मसल्स, डिफरेंट डिफरेंट मसल्स है, आर्टिकुलेटरी ऑर्गन्स है, वो सब डेवलप होगा। एंड सेकेंड टिप्स क्या है कि आपके जो, उम, आप थ्रो कर रहे हैं, आप जब बोल रहे हैं सपोज सा, मैं ऐसे बोल रही हूँ, ये बहुत लाइटली मैं इसको बोला है, बट नहीं, आपको स्ट्रेंथ के साथ बोलना है। सा, आपने नोटिस किया सा, ये एक लाइट वे से सा, ये जो मैं आपको स्ट्रेंथ से अभी आपको सुना रही हूँ बोल के, सा करके आप इसको स्ट्रेच कीजिए, हम्म, अप में जाइए फिर डाउन पे आइए स्ट्रेच करके। तो उससे क्या होगा, आपके जो ये जो कॉर्ड मसल्स है वो कॉर्ड मसल्स पावर, पावरफुल हो जाएगा, हम्म, उसको स्ट्रेंथ मिलेगी। जो हमें ये होल्डिंग नोट से यही बेनिफिट लेना है, बट अगर हम लोग ये दो चीज़ याद नहीं रखेंगे तो इसका प्रॉपर बेनिफिट हमें मिलेगा नहीं। तो just remember this two tips and apply that while you are doing your riyaz, okay, holding note riyaz. तो चलिए आज का टॉपिक इतना ही था, छोटा था बट बहुत यूजफुल है। ये दो टिप्स अप्लाई करके ही आप इसका स्टैंडिंग नोट्स या होल्डिंग नोट्स का प्रैक्टिस कीजिएगा, तो आपको प्रॉपर जो इसका बेनिफिट है वो बेनिफिट आपको मिलेगी। तो मिलते हैं आप कुछ और टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।